Hello students, good evening. आज हम जेई 2020 में जो फिजिकल केमिस्ट्री का पार्ट है उसको किस तरीके से अपन रिवाइज कर सकते हैं उस पर बात करने वाले हैं। सभी जानते हैं कि जेई में जो केमिस्ट्री का सिलेबस है वो लगभग दो साल में पूरा होता है। तो उस दो साल वाले जो सिलेबस है उसको अपने को 10-15 दिन में किस तरीके से रिवाइज़ करना है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर हो सके, इसके लिए मैं कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स आपको देने वाला हूँ। तो लास्ट तक वीडियो देखना पड़ेगा इसके लिए आपको। देखिए, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है उनकी लिस्ट मैंने यहाँ पे बना रखी है। एटॉमिक स्ट्रक्चर। अब एटॉमिक स्ट्रक्चर अपने आप में ही बहुत बड़ा टॉपिक है। इस एटॉमिक स्ट्रक्चर में हमें मेनली जो क्वांटम मैकेनिकल मॉडल है उस पर बात करनी है। उसमें भी क्वांटम नंबर्स वाला जो पार्ट है वो सबसे इम्पोर्टेंट है। मोस्ट प्रोबेबल हर साल क्वेश्चन आता ही है। तो एटॉमिक स्ट्रक्चर में आप लोग रिवाइज कर सकते हो Schrodinger wave equation and quantum numbers. Periodic table, periodic table में हिस्ट्री वगैरह से ज़्यादा लेना देना नहीं है, आप ओनली इसमें एटॉमिक प्रॉपर्टीज़ की स्टडी कर सकते हो। केमिकल बॉन्डिंग फिर से एक इम्पोर्टेंट चैप्टर है अपने आप में, और अपनी जो रेजोनेंस की सीट है उसको अगर हम ढंग से एक्सरसाइज वन और एक्सरसाइज टू थ्री सारी एक्सरसाइज बना सकते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग नहीं है, कोई न्यूमेरिकल ज़्यादा नहीं है इसमें। तो केमिकल बॉन्डिंग भी एक इम्पोर्टेंट चैप्टर है। और पी ब्लॉक की कई बार स्टूडेंट्स को लगता है कि पी ब्लॉक में पता नहीं क्या क्या है, कहाँ से आएगा, जो डर होता है उस पी ब्लॉक के डर को निकालने के लिए आपको मेनली तीन चैप्टर पे फोकस करना है, पीरियोडिक टेबल, केमिकल बॉन्डिंग और क्वालिटेटिव एनालिसिस। इन तीनों को मिला देते हैं तो उसके बाद पी ब्लॉक और डी ब्लॉक में से ज़्यादा कुछ बचता नहीं है। तो केमिकल बॉन्डिंग भी एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इस केमिकल बॉन्डिंग में आप कौन से टॉपिक रिवाइज कर सकते हो? हाइब्रिडाइजेशन वाला हुआ, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी और V S C P R theory पे आप अच्छे से रिवीजन कर सकते हो। इसके बाद नेक्स्ट जो आता है वो आता है इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का important topic coordination compound. Coordination compound से हर साल क्वेश्चन आता है, इवन कई बार फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर दोनों में दो दो क्वेश्चन तक भी आ जाते हैं, और चार क्वेश्चन तो अपने आप में बहुत बड़ा रोल रखते हैं जेई एडवांस में। फिर भी एक एक क्वेश्चन तो आना ही है। तो इसको कंप्लीट रिवीजन करना है भी कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में, जिसके आईयूपीएसी नेमिंग वाला पार्ट हो गया, बॉन्डिंग वाला पार्ट हो गया और आइसोमेरिज्म वाला पार्ट हो गया। तीनों ही पार्ट करने हैं क्योंकि मिक्स्ड क्वेश्चन डिजाइन किए जाते हैं। कई बार स्टूडेंट क्या करता है, सेलेक्टिवली स्टडी कर लेता है, आइसोमेरिज्म छोड़ देता है, कभी आईयूपीएसी नेमिंग छोड़ दिया, ओनली बॉन्डिंग कर लिया। तो क्वेश्चन क्या होता है, मिक्स टाइप का डिजाइन होता है। फॉर एग्जांपल जैसे क्या, which of the following is are correct, तो स्टेटमेंट दे दिए, एक स्टेटमेंट आईयूपीएसी नेमिंग का आ गया, एक बॉन्डिंग का आ गया, एक आइसोमेरिज्म का आ गया। अब किसी स्टूडेंट ने अगर पार्शियली किया है तो उसका तो काम खत्म हो जाएगा। तो ये तो हमें कंप्लीट करना ही है।
और लास्ट में अपने को क्वालिटेटिव एनालिसिस, मेंस के लिए तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं था, लेकिन एडवांस के लिए क्वालिटेटिव एनालिसिस भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो इसका बढ़िया से रिवीजन करना है। इसके बाद हम आते हैं फिजिकल केमिस्ट्री। तो फिजिकल केमिस्ट्री में जैसे अपन शुरू से बात करें मोल कॉन्सेप्ट, तो मोल कॉन्सेप्ट से डायरेक्ट तो कोई ऐसे ज़्यादा सवाल नहीं बनते हैं, लेकिन अगर अपन बात करते हैं कंसंट्रेशन टर्म्स की, तो कंसंट्रेशन टर्म जो है वो हमारे कई चैप्टर्स में काम आता है, तो इसमें आप कंसंट्रेशन टर्म्स को रिवाइज कर सकते हो बढ़िया से, और एक्सरसाइज टू के कुछ भारी सवाल बना सकते हो, दो तीन सवाल बना लोगे तो रिवीजन हो जाएगा। इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम इसलिए ज़रूरी है कि उससे रिलेटेड चीज़ें इलेक्ट्रो में भी आ जाती हैं, तो इलेक्ट्रो को अगर हमें मजबूत करना है तो थोड़ा बहुत आयनिक इक्विलिब्रियम और केमिकल इक्विलिब्रियम का आइडिया हमें होना चाहिए। तो इक्विलिब्रियम में अभी लेटेस्ट बहुत ज़्यादा हैवी क्वेश्चंस नहीं बन रहे हैं, लेकिन फिर भी बेसिक क्वेश्चन के लिए हमें इसको पढ़ना पड़ेगा। तो इसमें बफर सॉल्यूशंस वाला जो पार्ट हो गया है, सॉल्ट हाइड्रोलाइसिस हो गया। सॉल्ट हाइड्रोलाइसिस में देखिए सीट थोड़ी भारी है इसकी अपने, तो आयनिक इक्विलिब्रियम की जो सीट है वो थोड़ी भारी है नो डाउट, तो वहाँ तक अगर आप नहीं कर सकते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, फिर भी एक जनरल ओवरव्यू चैप्टर का दिमाग में होना चाहिए। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट हो गया भाई, बहुत सारे सवाल इसमें से पूछे जाते हैं और कई बार तो बहुत बढ़िया सवाल भी डिज़ाइन किए जाते हैं। तो अगर इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में हमें मजबूत करना है तो इसी के भी वही दो तीन पार्ट हो गए, गैल्वेनिक सेल वाला पार्ट हो गया, उसके बाद E C S electrochemical series पे बेस्ड भी काफ़ी सवाल आते हैं, नर्न्स्ट इक्वेशन वाला हुआ, फैराडेज लॉ ऑफ इलेक्ट्रोलाइसिस वाला हुआ, इन वाले पार्ट्स को आप लोग बढ़िया से रिवाइज कर सकते हो। साथ में देखिए इक्विवेलेंट कॉन्सेप्ट की भी यहाँ पे ज़रूरत पड़ती है, तो इक्विवेलेंट कॉन्सेप्ट और इक्विलिब्रियम और इलेक्ट्रो, इनके मिक्स्ड कॉन्सेप्ट से सवाल डिज़ाइन किए जाते हैं, और उन्हीं मिक्स्ड क्वेश्चन वाले सवालों को अगर हम बनाएंगे तो दूसरों से डिफरेंस क्रिएट होगा और वही हम चाहते हैं। थर्मोडायनेमिक्स, थर्मोडायनेमिक्स एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है इलेवेंथ क्लास का, और थर्मोडायनेमिक्स में अभी रिसेंटली एडवांस की अगर हम बात करें तो गिब्स फ्री एनर्जी वाला जो पार्ट है वो सबसे इंपॉर्टेंट है। गिब्स फ्री एनर्जी वाले पार्ट को आपको बढ़िया से रिवाइज करना है और उसके बढ़िया बढ़िया सवाल बनाने हैं। और लास्ट में आता है केमिकल काइनेटिक्स। काइनेटिक्स से ज़्यादा हैवी क्वेश्चंस तो नहीं आ रहे हैं, लेकिन फिर भी इसमें ज़ीरो ऑर्डर, फर्स्ट ऑर्डर, तो इसमें फर्स्ट ऑर्डर को सबसे ज़्यादा रिवाइज करना है। आर एन एस इक्वेशन जो थी हमारी कोलिजन थ्योरी में, उसको बढ़िया से रिवाइज करना है, और मैकेनिज्म, इन तीनों को बढ़िया से रिवाइज कर सकते हो। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से हम फिजिकल इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री को अपने ग्रिप में ला सकते हैं इन चीज़ों को बढ़िया से रिवाइज करके। Okay, good bye, best of luck.